गर गर नल बैठा हुआ कि बोल घर में पानी जाएगा पानी नहीं जा रहा है नल खड़ा है कि बोल पानी टंकी सो में गड़ा गिया है कि पानी जा रहा है घर घर पानी गिरिये नहीं रहा है कुमा से पानी पी रहें गंदा पानी निकलता है बारसात में जी कादो कीचल होता इसी भी सब डलाते हैं कुमे ने, वही पानी पीते हैं, बाल बचा बिमार पर जाता है, तक सर्दी खांसी से अधे आदमी, कहां इलाज करेंगे गारीव आदमी, तो ही सरकार दिये कहले, पानी के लिए घर-घर के सुरिशी से बाचा लोग पिये गार रहेगा, तो कहल दे हैं प्यांकी कवार चवार के ले जाई गहीं हैं, कहें देख सी काडल रहेगा, जिसके कारण गाउं के 50 घरों के लगबग 300 लोग खेत में बने गंदे कुवे से पानी पीते हैं, तो आज हम चलते हैं इस गाउं में और देखते हैं इनके क्या-क्या समस्या है पानी निकलता है, उसी से सब लोग माय बहिन सब पी रहे हैं, खा रहे हैं, हम लोग के बहुत पानी के समस्या मतलब तपलीक हो रहा है, हम लोग के नहाने फिचने बहुत दिकत है आपके गाउं में जो जल मुनार लगाया है, कब लगाता है? एक चूरू पानी नहीं जाता है कब लगाएगा है नल शाल भर हो चुका है तो कभी उससे पानी मिला है आपको एक चुरू पानी नहीं मिला है आप कितना परिवार है आठ परिवार है आप पानी कहां से पीते हैं कुवा से पीते हैं पानी हम लोग बहुत कुवा ने भी पानी गंद निकलता है पांच शे साथ खी भरते हैं पानी और लाते हैं एक कि आपजाएंगे है तो पानी गीर नहीं रहा है मईने हैं चाहिए है करते हैं कि नल घुसांगे पानी फिलाएंगे यह भी नहीं करता है नहीं कर पे जुए Oo really अगर आप सभी को मेरा है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और आप भी मेरे साथ बदलाव का हिसा बने